हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी टेक्निक बताने वाला हूं जिसको मैं यूजुअली अप्लाई करता रहता हूं और मेरे को इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। ठीक है, तो ये टेक्निक बहुत ही सिंपल है, आप इसको डेली लाइफ में कर सकते हो और इसका रिजल्ट आपको केवल एक घंटे में देखने को मिल सकता है। हाँ, केवल एक घंटे में आपको इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। यानी कि आपकी कोई भी इच्छा हो, बड़ी से बड़ी इच्छा, छोटी से छोटी इच्छा, वो केवल एक घंटे में पूरी हो सकती है, बशर्ते आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा जो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं। मैं अपनी खुद की सक्सेस स्टोरी आपको बताऊंगा, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा कि मैंने कल मैंने ये एक्सपीरियंस किया था कि मेरी जो तीन इच्छाएं थी, ठीक है, तीन इच्छाएं मेरी एक घंटे में पूरी हो गई। तो क्या आपकी एक इच्छा एक घंटे में नहीं होगी? मैं आपको पूरी स्टोरी सुनाऊंगा, क्या हुआ था, कैसे हुआ था। सबसे पहले इस बात को समझो कि जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस आपके दिमाग में रहता है किसी भी इच्छा को लेकर, ठीक है, आप स्पेसिफिक पार्टनर को मैनिफेस्ट कर रहे हो, मनी मैनिफेस्ट कर रहे हो, हेल्थ मैनिफेस्ट कर रहे हो, करियर, जॉब, बिजनेस, जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, उसके प्रति सोच के देखो एक मिनट के लिए कि आपके मन में कितना ज़्यादा रेजिस्टेंस है कि क्या आपकी इच्छा अगले घंटे में पूरी होगी, क्या आपकी इच्छा छः महीने में पूरी होगी। क्या सोचते हो आप, कितना समय लगेगा आपकी इच्छा को मैनिफेस्ट होने में? आप बोलोगे कि सर मेरे को पता ही नहीं है कितना समय लगेगा, और हो सकता है कि इसी के कारण ये इच्छा मैनिफेस्ट नहीं हो रही है। ठीक है, तो जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस आपके दिमाग में रहेगा, ठीक है, उतनी ही ज़्यादा टाइम लगेगा आपकी इच्छा को मैनिफेस्ट होने में। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने कहीं आपको जाना है, आपने फ़्लाइट की टिकट बुक की, ठीक है, तो फ्लाइट की टिकट बुक की है तो आपको पता है ना कि आपको फ़्लाइट में बैठोगे तो आपको जगह ढूंढनी नहीं पड़ेगी, वहाँ पर आपको बहुत ही आसानी से जगह मिल जाएगी क्योंकि फ़्लाइट में सारी सीट्स फिल नहीं होती हैं। और उसी तरीके से एसी जो बोगी होती है वहाँ पर भी सीट्स फुल नहीं होती हैं, आपको आराम से जगह मिल जाएगी। लेकिन अगर जनरल कोच में घुसना रहा तो आप क्या बोलोगे कि मैं मैं खड़ा रहूँगा और जैसे ही ट्रेन रुकेगी तुरंत घुसूंगा, रुमाल रखूंगा और अपनी जगह बुक कर लूँगा, अपने फैमिली वालों के लिए जगह बुक कर लूँगा। ये होता है रेजिस्टेंस कि आपके दिमाग में पहले से वो थॉट्स चल रहे हैं कि क्या होगा, कैसे होगा, कितनी सीट्स फुल होंगी, कितनी खाली होंगी, क्या मेरे को वहाँ पर रुमाल रखने की जगह मिलेगी कि नहीं मिलेगी। ये होता है रेजिस्टेंस। तो जितना ज़्यादा रेजिस्टेंस, जितना ज़्यादा आप इसके बारे में ओवर थिंकिंग करोगे, उतना ही ज़्यादा चांस रहेगी कि आपको जगह नहीं मिलेगी। और उसी तरीके से सिमिलर कंडीशन में आपकी इच्छा मैनिफेस्ट नहीं होगी। और इसके बाद बढ़ते हैं सेकेंड पॉइंट की तरफ कि आप एफर्मेशंस प्रैक्टिस करते होंगे, ठीक है, एफर्मेशंस प्रैक्टिस करते वक्त भी आपके दिमाग में रेजिस्टेंस आता होगा कि मेरी इच्छा मैनिफेस्ट होगी, मैं ये मैनिफेस्ट कर रहा हूँ, मेरी ये इच्छा मैनिफेस्ट हो चुकी है। इस तरीके से आप मैनिफेस्ट करते होगे, एफर्मेशंस बोलते होगे, और तब आपके दिमाग में अंदर ही अंदर आपकी जो इनर वॉइस है उसमें चलता होगा कि ये मैनिफेस्ट नहीं होगा, तुम झूठ बोल रहे हो, ऐसा नहीं होता है, इतना जल्दी कोई भी चीज़ मैनिफेस्ट नहीं होती है। ये आपकी इनर वॉइस बोल रही है, आपका सबकॉन्शियस माइंड बोल रहा है, आपका कॉन्शियस माइंड ये बोल रहा है, बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा है, ठीक है, जो भी आप बोल रहे हो। तो अब क्या हो रहा है कि आपको धीरे धीरे आपको भी यकीन होने लगता है कि हाँ ये सच नहीं है, ये झूठ है, इस तरीके से मैनिफेस्ट नहीं होगा। अब्राहम हिक्स एक बात कहती है कि किला फतेह करने से ज़्यादा आसान है एक सिक्का मैनिफेस्ट करना, ठीक है। तो अगर आप रोड पे चल रहे हो और रोड पे चलते चलते आपको कहीं ना कहीं कुछ पैसे मिले होंगे, कुछ सिक्का मिला होगा, कोई नोट मिला होगा, तो नोट को मैनिफेस्ट करना, सिक्का मैनिफेस्ट करना कितना आसान है, जबकि किला मैनिफेस्ट करना या एक बड़ा सा महल मैनिफेस्ट करना कितना मुश्किल है। तो एक सिक्का मैनिफेस्ट करना आसान है क्योंकि इसमें रेजिस्टेंस कम है। तो जितनी कम रेजिस्टेंस आप महसूस करोगे किसी भी इच्छा के लिए, उतनी ही जल्दी वो इच्छा मैनिफेस्ट होगी। उसी तरीके से अगर आप ये सोचना शुरू कर दोगे कि अगले एक घंटे में मेरी इच्छा मैनिफेस्ट होने वाली है, होनी ही होनी है, कोई नहीं रोक सकता, छः महीने की बात मैं नहीं सोच रहा, अगले छः महीने में क्या होगा। जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, एंड रिजल्ट पे फोकस करते हैं। एंड रिजल्ट यानी कि जो भी हमारी इच्छा है वो पूरी हो जाएगी तब क्या हम महसूस करेंगे, ठीक है। तो बहुत दूर की बात हो जाती है छः महीने के बारे में सोचना। तो एंड रिजल्ट पे फोकस करना बहुत मुश्किल है। आप सोचते होगे कि ये हो जाएगा, उसके इतने महीनों के बाद ये होगा तो फिर मैं ये महसूस करूंगा, मैं ऐसा महसूस करूंगा, लेकिन ये थोड़ा टफ हो जाता है। इसीलिए मैं ये बोल रहा हूँ आपको कि आप एक घंटे की मैनिफेस्टेशन के बारे में सोचो कि अगले ही घंटे, हो सकता है ये वीडियो देखते देखते आपकी इच्छा मैनिफेस्ट हो जाए, तो अगले घंटे मेरी इच्छा मैनिफेस्ट होनी ही होनी है, कहीं कुछ नहीं जाने वाला है, मेरी इच्छा तो मैनिफेस्ट होनी ही होनी है। अगले एक घंटे में मेरे स्पेसिफिक पर्सन से मेरी बात हो जाएगी, अगले एक घंटे में मेरी इच्छा मैनिफेस्ट हो जाएगी, अगले एक घंटे में इतने पैसे मेरे अकाउंट में आ जाएंगे, अगले एक घंटे में मेरा ये रिजल्ट आ सकता है, अगले एक घंटे में जो मेरी चीज़ मिल नहीं रही थी वो मिलने वाली है, मिलनी ही मिलनी है, होना ही होना है। जब आप इस तरीके से, जब आप थिंकिंग स्टेट से जब आप नोइंग स्टेट में जाते हैं, यानी कि जब आप थिंक करते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं कि ये इच्छा मैनिफेस्ट कैसे होगी, कब होगी और क्या होगा, प्रोसेस क्या होगा, आपको बिल्कुल नहीं सोचना है कि कैसे होगा क्या होगा, इसके बारे में सोचोगे तो आप बहुत ही ज़्यादा रेजिस्टेंस आपके दिमाग में आएगा कि ये नहीं हो पाएगा, ठीक है। आप अपने सबकॉन्शियस को यकीन दिलाना चाहोगे कि ये होगा ही होगा और आपका सबकॉन्शियस बोलेगा कि ये नहीं होगा, ये बहुत ही टफ है मैनिफेस्ट होना, ये मैनिफेस्ट नहीं होगा, और आपको भी यकीन हो जाएगा कि ये नहीं होगा। इसीलिए आपको बोलना है कि ये तो होना ही होना है, अगले एक घंटे में होगा, एक घंटा नहीं तो कुछ समय और लगेगा, लेकिन होना ही होना है और ये मैनिफेस्ट होके रहेगा। ये होता है नोइंग स्टेट, यानी कि आपको पता है कि ये होना ही होना है। और इसी तरीके से मैं भी करता हूँ हर रोज। यूजुअली मेरी इच्छा बहुत ही छोटी छोटी रहती है जो जल्दी मैनिफेस्ट हो जाती है, बहुत बड़ी इच्छाओं के बारे में मैं बात नहीं करता, बहुत बड़ी इच्छाएं तो थोड़ा समय लगेगा ही, और लेकिन मेरे को उस पर भी यकीन रहता है कि ये होना ही होना है, भले ही थोड़ा टाइम लग रहा है, थोड़ा एक्शन प्लान में कमी आ रही है, जो भी कमी है वो मेरी तरफ से है, वो यूनिवर्स की तरफ से नहीं है, वो मैनिफेस्टेशन जो टेक्निक्स है उनकी तरफ से नहीं है। मेरी मैनिफेस्टेशन तो यूनिवर्स तक पहुंच चुकी है, जो भी कमी है उसमें मेरे को इम्प्रूवमेंट करना है, और बड़ी इच्छाएं मैनिफेस्ट होने में टाइम लगता है, ये मेरे को पता है। इसीलिए मेरे दिमाग में ये जो डाउट रहता है ना, रेजिस्टेंस रहता है, ये बहुत ही कम आता है। और जितना कम रेजिस्टेंस रहता है तो जो मैं इच्छा सोचता हूँ छः महीने में पूरी होगी, वो दो महीने में हो जाती है। कभी कभार ऐसा होता है कि कुछ समय ज़्यादा लग जाता है। तो कल क्या हुआ था मेरे साथ कि जब मैं एक मेरा काम था कि मेरे को अपनी सासू माँ को एक गिफ्ट देना था, ठीक है, एक सूट देना था उनको। और अभी क्या है ना, दिवाली चल रहा है तो बहुत ही ज़्यादा रश है पार्सल जाने में। तो मेरा दोस्त मेरे को बोला कि अभी पार्सल मत भेजना, नहीं जाएगा। तो मैं यकीन के साथ गया और वहाँ जाके जब मैं देखा तो वहाँ पर बोले कि अभी आप आए हो, टाइम से आए हो और अभी हम लोग भेज ही रहे थे, अभी आप डाल दोगे यहाँ पर तो हम लोग भेज देंगे आपका पार्सल। और मेरा पार्सल वहाँ से निकल गया। इसी तरीके से मैंने एक और सूट लिया था अपनी वाइफ के लिए, तो जो दुकान है वहाँ पर लिखा था नो रिटर्न नो एक्सचेंज, वहाँ पर कोई रिटर्न नहीं होगा, कुछ भी एक्सचेंज नहीं होगा। तो मेरे को पता ही नहीं था कि ऐसा भी कुछ वहाँ पर रूल है। जब मैं वहाँ गया तो वहाँ पर लिखा था नो रिटर्न नो एक्सचेंज, लेकिन क्या हुआ कि मैंने वहाँ पर बात किया कि इसको रिटर्न करना है, इसमें डिफेक्ट है, तो उन्होंने अपने मैनेजर को बुलाया और उनके मैनेजर मेरी पहचान के थे, तो उन्होंने बोला कि ठीक है, किसी को मत बताना, ये आपके लिए हम कर देंगे। तो वहाँ पर मैं एकदम नोइंग स्टेट में गया था कि ये होना ही होना है और ये हो गया। उन्होंने रिटर्न ले लिया और अभी एक दो दिन में उनका जो नया प्रोडक्ट है वो आ जाएगा। इसी तरीके से एक जूता मंगाया था मैंने एडिडास का, वो मेरे को छोटा हो गया था, जबकि वही नंबर का मैं पहनता हूँ जूता, फिर भी पता नहीं कैसे छोटा हो गया। तो मैंने रिटर्न के लिए अप्लाई किया था और दो दिन तक कोई अता पता नहीं था, कोई लेने नहीं आ रहा था, कोई वापस करने नहीं आ रहा था, मतलब लेके जाएगा तब वो नया जूता देगा दूसरे साइज का जो मेरे को चाहिए था, तो कोई आ ही नहीं रहा था। मेरी वाइफ बोली कि शायद वो नहीं आएगा रिटर्न लेने, अब इसी को रखना पड़ेगा क्या ये। लेकिन मेरे दिमाग में क्या था कि नोइंग स्टेट, पार्सल वाला दो दिन लेट में आया, लेकिन वो एक नया साइज लेके आया था मेरे लिए और वो मेरा पार्सल ले गया और नया साइज दे दिया। तो ये होता है नोइंग स्टेट की पावर। तो आपको भी ये टेक्निक जरूर अपनानी चाहिए कि आपको हमेशा ये सोचना चाहिए कि ये तो मैनिफेस्ट होने ही होनी है, भले ही अभी टाइम लग रहा है इसको मैनिफेस्ट होने में, लेकिन ये होना ही होना है। और इसी तरीके से जब आप सोचोगे और इसी तरीके से जब आप कोई भी काम करोगे, ठीक है, आपका छोटा मोटा काम रहता होगा जैसे मैंने बताया, तो आपका काम होना ही होना है। और ऐसा एक्सपीरियंस सिर्फ मैं ही नहीं करता हूँ, बल्कि बहुत सारे लोग करते होंगे। तो आप लोग कमेंट में बताएंगे कि मैंने भी ये एक्सपीरियंस किया है और ऐसा होता ही होता है, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं कि आप मेरे Ultimate Manifestation Course का हिस्सा बनना चाहते हैं, जिसमें अभी लाइव मास्टर क्लास चल रही है, हर मंडे को चलती है साढ़े सात बजे से रात को दस बजे तक, जो कल भी है मंडे को, ठीक है, तो आप उसका हिस्सा बन सकते हैं, क्योंकि कल हम लोग बात करने वाले हैं एक्शन प्लान के बारे में, और अलग-अलग एडवांस टेक्निक्स के बारे में जो मैं आपको यहाँ पर रिवील नहीं कर रहा हूँ और अभी तक मैंने अपने स्टूडेंट्स को भी रिवील नहीं किया है। तो आप सब हिस्सा बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप एफर्मेशंस लिखना सीखना चाहते हैं तो मेरी एफर्मेशन ई बुक से बहुत ही आसानी से Hindi और इंग्लिश दोनों भाषा में आप एफर्मेशंस लिखना सीख सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पर क्लिक करें ताकि आपको इसी तरह के वीडियोस आगे भी मिलते रहे। Thank you so much everyone for watching this video. God bless you.